दोस्तों आपके फ़ोन में कभी-कभी इस तरह का कुछ वायरस टाइप का होता है जिसकी वजह से आपका फ़ोन का storage full हो जाता है और ये वायरस जो है ये ओपन भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है।
दोस्तों क्या आपका फोन का मेमोरी बार बार फुल हो जाता है? आपका फोन में जितना भी स्पेस है वो स्पेस रनिंग आउट दिखाता है, या कभी-कभी कुछ भी आप नहीं करते हो, आपको लगता है कि कुछ भी नहीं करते फिर भी फोन का storage बार बार क्यों फुल हो रहा है। आपको लगता है वीडियो डिलीट करते हो आप, फोटो डिलीट करते हो, उसके बाद भी मेमोरी बार बार फुल होता है। फोन का मेमोरी जो है, एक्स्ट्रा इंटरनल मेमोरी जो है वही फोन का मेमोरी फुल हो जाता है। तो आज मैं दोस्तों आपको इस वीडियो में ऐसे सेटिंग बताऊंगा और इन सेटिंग को अगर आप आपके फोन में करोगे तो आज के बाद आपके फोन का फोन मेमोरी कभी फुल नहीं होगा, क्योंकि जो फोन का मेमोरी फुल होता है उसमें मेन रीजन होता है जो अदर फाइल्स और एक फाइल होता है जो वो जंक फाइल्स बोलते हैं, और वो जंक फाइल्स और ऐप डाटा वो सारा का सारा आप कैसे रिमूव कर सकते हो, फुल वीडियो में मैं डिटेल्स में बताया कि आप जो है आपके फोन का storage कैसे खाली कर सकते हो और, और कौन सा सेटिंग बंद करना है जिसके बाद आपका फोन का storage कभी फुल नहीं होगा। तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है और हाँ दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो, तो इसीलिए रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही जरूर चैनल apps update में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं, let's get started.
ये सबसे पहले एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो आपको बस करना क्या है, इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ना ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट कर देना है, जैसे दोस्त लोगों ने कमेंट किया आपको भी देख सकते हो, आपके हिसाब से एक कमेंट कर देना है। उसके बाद दोस्तों करना क्या होगा, सिंपली सबसे पहला जो रीज़न है आपका फ़ोन का storage बार बार फुल हो जाना है, फुल हो जाता है, इसके वजह सबसे पहला वजह है आपका प्ले स्टोर। जो आप प्ले स्टोर है आपका प्ले स्टोर की वजह से आपका फ़ोन का storage full हो रहा है। शायद आप कहोगे कैसे, आप जो है आपके फ़ोन में प्ले स्टोर, आपका फ़ोन पिछले दो साल हो गया या तीन साल हो गया, तीन साल में जितना भी आप इंस्टॉल ऐप किया, ऐप को इंस्टॉल किया फिर डिलीट कर दिया, आपको शायद नहीं पता जो ऐप आप इंस्टॉल कर लिया, इंस्टॉल करने के बाद डिलीट कर दिया, वही डिलीट ऐप भी यहाँ पे सेव हो जाता है। सिंपली आपको वो कैसे डिलीट करना है ध्यान से देखो। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर की प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा, उसके बाद यहाँ पे आएगा मैनेज Apps एंड डिवाइस, इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक कर देने के साथ साथ देखना ओवरव्यू के साइड में मैनेज आएगा, मैनेज पे क्लिक करना होगा। उसके बाद देखो अभी जितना भी इंस्टॉल ऐप है ना यहाँ पे दिखाएगा, जो जो ऐप आपके फ़ोन में इंस्टॉल है वो सारा यहाँ पे दिखाएगा। लेकिन इंस्टॉल पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे not install आएगा, तो not install पे क्लिक करके देखो आपके फ़ोन में जितना भी ऐप होगा ना जो इंस्टॉल आपने किया करके डिलीट कर दिया था, और वही सारा ऐप जो है यहाँ पे आपको इस तरह से सिलेक्ट करके आपको देखना एमबी यहाँ पे बहुत ज़्यादा लग रहा है, तो आपको सारा का सारा ऐप यहाँ से इस तरह से रिमूव कर देना है। देखना मेरा सिर्फ दो ऐप है, मैंने ऑलरेडी डिलीट कर दिया, आपका शायद पंद्रह होगा, बीस होगा या सौ भी हो सकता है, आप शायद ज़्यादा ऐप इंस्टॉल करते हो। तो इसी तरह से पहला रीज़न ये होता है, आप यहाँ से आप डिलीट कर देना है, ठीक है। दूसरा जो है, आपको बहुत लोग ये सोचते हैं कि हमारे फ़ोन में फुल storage हो जाता है, storage full होता है, जिसकी वजह से वीडियो बहुत ज़्यादा है, फोटो ज़्यादा है, इसकी वजह से नहीं। आपका फ़ोन में storage full होता है, इसका मेन रीज़न क्या है आपको नहीं पता। सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली सेटिंग में जाना है, हर सेटिंग में मिलता है आपको। सेटिंग में जाके देखना अबाउट फ़ोन करके एक मिलेगा, अबाउट फ़ोन में आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद देखना storage मिलेगा, तो अभी मेरा storage जो है यहाँ पे देख सकते हो thirty eight G B free है। तो आपका यहाँ पे देख लेना शायद आपको फुल होगा, नाइन्टी परसेंट यूज़ होगा। तो आपको इसी storage पे क्लिक करना होगा। storage पे जैसे क्लिक करोगे तो सबसे पहले यहाँ पे ये जो फ्री ऐप है ना, यहाँ पे ये फ्री ऐप करके कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फ्री ऐप से ज़्यादा से ज़्यादा one seventy, one M B या दो सौ एम बी या तीन सौ एम बी तक फ्री ऐप होगा। तो आपको मेन मोर क्लीनिंग टूल्स जो कि डीप क्लीन, डीप क्लीन पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप डीप क्लीन में क्लिक करोगे तो यहाँ पे साइज दिखाएगा। देखो जितना भी फोटो है मेरे फ़ोन में सिर्फ one twenty five M B है, तो इससे थोड़ी ना storage full होगा। उसके बाद नीचे आता हूँ तो ऐप्स, तो यहाँ पे ऐप्स में आपका शायद यहाँ पे देखना पंद्रह जी बी, बीस जी बी या पच्चीस जी बी या ऐप्स में आपको ज़्यादा होगा, तो आपको ऐप्स में क्लिक करना होगा। ऐप्स में जैसे क्लिक करोगे तो देख सकते हो सबसे पहले जो कि फेसबुक, अक्सर फेसबुक कितना एम बी का है, सौ एम बी का या साठ एम बी का है, लेकिन यहाँ पे ये फेसबुक कितना दिखा रहा है, six zero seven M B दिखा रहा है। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले ये ऐसे ही रहने देना है, उसके बाद मिनिमाइज कर लेना है। मिनिमाइज करके जो आपके फ़ोन में फेसबुक है ना, फेसबुक में इस तरह से पकड़ के रखना है। उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, ऐप इन्फो पे चले जाना है। ऐप इन्फो पे चले जाने के बाद देखना यहाँ पे ये जो क्लियर ऑल डाटा, देखो इसका storage सिक्स जीरो सेवन मतलब छः सौ एम बी दिखा रहा है, जो कि काम का नहीं है। तो आपको क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करके पहले क्लियर कैच कर दो, क्लियर कैच कर दोगे उसके बाद क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक कर दो, देखना ये जीरो जीरो हो जाएगा। सिर्फ storage का जितना फेसबुक का सिक्सटी सेवन एम बी होगा। फिर ये कर देने के बाद फिर से मिनिमाइज करके फिर से इसमें आना है और आके फिर से बैक आना है, बैक बैक करके फिर से ऐप्स में क्लिक करना होगा और यहाँ पे जो फेसबुक है ना वो वहाँ से ठीक हो जाएगा। जैसे कि अभी मैं फिर से दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पे डीप क्लीन में क्लिक कर देता हूँ, क्लीन पे क्लिक कर देना, ऐप्स में क्लिक कर लेता हूँ। ये देखो जो फेसबुक यहाँ पे था फेसबुक हट गया। क्यों हट गया, ये देखो फेसबुक अभी कितना एमबी था, सिक्स हंड्रेड सेवन एमबी था, अभी सिक्सटी सेवन एमबी हो गया। तो इसी तरह से जो देख रहे हो यहाँ पे इंस्टाग्राम दिखा रहा है five hundred sixty eight M B। तो आपको भी यही प्रोसेस से क्या करना है, मिनिमाइज करना है। जो इंस्टाग्राम है इंस्टाग्राम को भी इस तरह से पकड़ के रखना है, ऐप इन्फो पे क्लिक करना है, उसके बाद क्लियर डाटा पे क्लिक करके सबसे पहले क्लियर कैच कर दो, उसके बाद क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक कर दो। उसके बाद देखो जो इंस्टाग्राम का एक्चुअल साइज है उसका दिखाएगा। उसके बाद फिर से इसमें आके इसी तरह से इंस्टाग्राम पे यहाँ पे गायब हो जाएगा। और यहाँ पे आपको मैंने सिर्फ दो ऐप का दिखाया, आपको एक दो ऐप नहीं, जिसमें जिसमें आपको ज़्यादा ज़्यादा है आपको ये सेटिंग यहाँ पे कर लेना है, बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। ये हो गया। अभी दूसरा है तो देखना हमेशा आपके फ़ोन में एक होता है जिसका नाम है बिग फाइल्स। तो आपको करना क्या होगा, इसी बिग फाइल्स में आपको क्लिक करना होगा। जैसे बिग फाइल्स में क्लिक करोगे तो आपको मैंने शुरुआत में बताया था कि इस तरह का मेरा तो सिर्फ एक ही आ रहा है, तो आपका ये जो काम का नहीं है इसको बोलते हैं जंक फाइल्स, जो कोई काम का नहीं है। देखो ये व्हाट करके ये सिंबल आ रहा है, जो कि ये वायरस टाइप का है, ये इसका काम नहीं है। तो सिंपली ये इस तरह का नहीं, जहाँ जहाँ इस तरह का व्हाट का सीन रहे, ये क्वेश्चन मार्क का सीन रहे, वो सारा सारा सिलेक्ट करना है। मेरे यहाँ पे एक है, आपका यहाँ पे 20 25 30 हो सकता है। तो आपको ये सिलेक्ट करके डिलीट सिलेक्टेड फाइल्स पे क्लिक करके डिलीट कर देना है। ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है, ठीक है। और ये जो सेटिंग बताया ये बस इतना कर देना है, इतना ही करो। इतना कर देने के बाद फिर बैक आ जाओ। बैक आ जाने के बाद आपके फ़ोन से कोई भी फोटो वीडियो डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। जो सेटिंग बताया दो सेटिंग, अभी आखिरी और एक सेटिंग बताता हूँ। सिंपली जो अभी हमारे वीडियो देख रहे हो, वीडियो का डिस्क्रिप्शन मैंने ऐप का लिंक दे दिया, आपको उस ऐप को इंस्टॉल करना है जिस ऐप का नाम है फ़ोन मास्टर। तो आपको एग्री कर देना है, ठीक है। जैसे ही इस ऐप को दोस्तों एग्री कर दोगे, इस ऐप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे दिया, तो आपको करना क्या होगा, यहाँ से भी जंक फाइल्स आप क्लियर कर सकते हो। कैसे? सिंपली आप ध्यान से देखो, सबसे पहले क्लीन का ऑप्शन देख रहे हो, आपको क्लीन पे क्लिक कर दो। क्लीन पे क्लिक कर देने के बाद देख सकते हो रीड, यहाँ पे देख सकते हो रेसिडुअल जंक, एड जंक, जो कि केस जंक, सारा क्लीन होगा। तो आपको क्लीन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अलाउ कर देना है। अलाउ कर देने के बाद सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यूजेस एक्सेस जो कि एक ऐप है, इस ऐप को आपको इनेबल कर देना है। जो कि यहाँ पे देख पा रहे हो फ़ोन मास्टर, फ़ोन मास्टर को क्लिक करके परमिट यूजेस एक्सेस अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे 2-3 सेकंड 4 सेकंड रुकना है। रुक के आपको यहाँ पे I am aware of the possible risk, इस तरफ से यहाँ पे ओके वाला ऑप्शन जो देख रहे हो ये ओके कर देना है कुछ सेकंड रुक के, ठीक है। तो ओके कर देना है, कर देने के बाद हो जाएगा। उसके बाद बैक आ जाना है, फिर से बैक आ जाओ और यहाँ पे ये देखो, ठीक है। उसके बाद क्लीन पे क्लिक कर दो। क्लीन पे क्लिक कर देने के बाद देख सकते हो जो कि जंक क्लीन, जो आपके फ़ोन में और भी ऐसे जंक फाइल्स होगा तो वो जंक फाइल्स यहाँ से क्लीन हो जाएगा। और ये जो है इस ऐप का खूबी है, ये जो ऐप है ये ऐप आपका यहाँ पे इस प्रोटेक्टिंग योर डिवाइस, आपका फ़ोन को प्रोटेक्ट करके रखेगा। किससे प्रोटेक्ट करेगा? जैसे कि जंक फाइल्स हो गया, वायरस हो गया, ये phone master is protecting in your device, मतलब कि आपके डिवाइस को प्रोटेक्ट करके ये ऐप रखेगा। बस इतना एक बार कर दो।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप आपके फोन के स्टोरेज को इसी तरह से खाली कर सकते हो और ये सेटिंग को कुछ कर लो, उसके बाद आपका फोन कभी कभी फुल नहीं होगा। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो इस वीडियो को आगे तक सबको शेयर कर देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।